वर्ल्ड ऑफ टेक्नोलॉजी ने एक बार फिर से लोगों को एक्साइट कर दिया है Amazon ZOOX से। Amazon कंपनी बिजनेस रिटेलर के साथ यूनिक कॉन्सेप्ट्स और एडवांस टेक्नोलॉजी यूज करके कुछ नया प्रोडक्ट मार्केट में लाने के लिए फेमस है। 14 दिसंबर 2020 को Amazon ने रोबोटिक कार ZOOX को अनवेल किया, जिस पे 6 सालों से काम चल रहा था। Welcome to wired reality और आप देख रहे हो Amazon Zoox future of cars. Zoox actual में Amazon कंपनी का बनाया प्रोडक्ट नहीं है। ZOOX कंपनी को Australian artist designer Tim Kentley Klay और एप्पल कंपनी के करंट चेयरमैन आर्थर लेविंसन का बेटा जेसी लेविंसन ने 2014 में सेटअप किया था। Amazon ने self driving startup Zoox company को जून 2020 में 6 महीने पहले ही मोर देन $1.2 बिलियन में एक्वायर किया। लेकिन ZOOX कंपनी Amazon के अंडर ऑपरेट करेगी इंडिपेंडेंटली। इस बात पे Elon Musk, जो सालों से फुल्ली Automatic कार्स के डेवलपमेंट पे वर्क कर रहे हैं, ट्वीट में Jeff bezos को कॉपी कैट बुलाया। कंपनीज जैसे वेमो, फोर्ड, जनरल मोटर्स और स्पेशली Tesla कंपनीज इतने सालों से सेल्फ ड्राइविंग टेक्नोलॉजी पे वर्क कर रहे हैं। Tesla कार्स में अभी भी सेल्फ ड्राइविंग ऑप्शन है, लेकिन ZOOX की तरह वो कंप्लीटली Automatic नहीं है। नेशनल Transportation सेफ्टी बोर्ड के रिपोर्ट से मालूम हुआ कि फ्लोरिडा में Tesla model 3 sedan car के ओनर ने Tesla कार के ऑटो पायलट मोड पर अपनी कार ड्राइव कर रहा था, जो क्रैश कर गया था एक ट्रक में, जिससे वो मर गया। एटलीस्ट 4 लोगों की मौत ऐसे ही ऑटो पायलट क्रैश में हो गई। Tesla के CEO Elon Musk ने कहा, Tesla कंपनी के फुली ऑटोनोमस कार का डेवलपमेंट ऑलमोस्ट हो गया है। ZOOX ऐसी फर्स्ट फुली ऑटोमेटेड Taxi है जिसे डिजाइन किया है लोगों को एक जगह से दूसरी प्लेस पे ड्रॉप करने के लिए, जो बिना ड्राइवर के वर्क करती है, फुली इलेक्ट्रिकल और कंप्लीटली ऑटोनोमस। आप उसे ड्राइव नहीं कर सकते और ना ZOOX में कोई स्टीयरिंग व्हील है। उसे डिजाइन किया है सिर्फ riders के लिए, drivers के लिए नहीं। Taxi का डिजाइन सिमेट्रिकल है, ZOOX का ज्यादा फोकस कार के इंटीरियर और एक्सटीरियर पे है ताकि Taxi सारे कैमराज, AI sensor pods और मैपिंग से रोड्स के इवेंट्स सब कुछ कवर कर सके। और ये Taxi चल सकती है टू वे, मतलब बाई डायरेक्शनल। कार के आगे और पीछे का डिजाइन सेम है जो दोनों साइड से चल सकती है। फॉर एग्जाम्पल, राइडर को पार्किंग लॉट में ड्रॉप करने के बाद Taxi बिना रिवर्स हुए दूसरी साइड से चल सकती है। हमें रोड्स पे सेफली ड्राइव करने के लिए सब तरफ देखना होता है कि कब कहाँ कोई गाड़ी ओवरटेक कर रही है, कहाँ कितनी ट्रैफिक जैम है, सिग्नल्स को, पेडेस्ट्रियंस, ये सब चीजें पिकअप करने के लिए Taxi में एडवांस सॉफ्टवेयर है जो हैंडल करता है परसेप्शन, प्रिडिक्शन, प्लानिंग और कंट्रोलिंग। कार के सेंसर स्वीट में लाइडार, राडार कैमरास का कॉम्बिनेशन जो कार को 360 डिग्री और 150 मीटर्स दूर तक देखने में हेल्प करता है कोई भी सिचुएशन में, चाहे वो दिन हो या रात या बारिश हो या फॉग में। सेंसर्स को इस तरह से पोजीशन किया हुआ है कि Taxi जल्द से जल्द as early as possible traffic signals को समझ सके और कब कैसे ओवरटेक कर सके दूसरे गाड़ियों को। तो इससे ये होता है कि ये गाड़ी इंसानों की तरह ही ड्राइव कर सकती है, जिससे लोग सेफली ट्रैवल कर सकेंगे। ZOOX के L3 Highlander cars already states के बड़े सिटीज में टेस्ट हो रहे हैं। ये कार्स के सेंसर्स भी एग्जैक्टली Taxi के सेंसर्स की तरह ही पोजिशन्ड है। सेंसर्स के पोजीशंस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ज्योमेट्रिकली ये कार्स हेल्प करेंगे ZOOX टैक्सीज में मैप्स या डेवलप्ड इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करने में। Taxi की स्पीड 72 माइल्स पर आवर है, जो इसे केपेबल बनाता है हाईवेज पे ड्राइव करने के लिए। इन गाड़ियों की टेस्टिंग कंपनी के प्राइवेट टेस्ट ट्रैक्स पे हो रही है। और भी गाड़ियों का प्रोडक्शन हो रहा है और इन सब गाड़ियों को ऐसे ही फेडरल मोटर सेफ्टी स्टैंडर्ड्स की रिगोरस टेस्ट से पास किया जाएगा। मैंने बताया था Amazon गो वीडियो में कैसे AI unemployment rate बढ़ाएगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो टॉप राइट कॉर्नर लिंक से चेक कर सकते हो। Amazon गो कैशियरलेस स्टोर से कैशियर्स की जॉब को रिप्लेस करने के बाद अब सेल्फ ड्राइविंग टेक्नोलॉजी drivers की जॉब छीन लेगी। तो क्या आप अपनी जान ZOOX robotic taxi के हाथों में देकर ड्राइव लेना पसंद करोगे? ऐसे फैक्ट्स और इन्फॉर्मेशन के लिए सब्सक्राइब टू my channel और वीडियो को लाइक और शेयर करके मुझे सपोर्ट करिए। और हम मिलेंगे मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Until then, take care.